एक इंडिविजुअल ज़्यादा से ज़्यादा कितनी कंपनी में डायरेक्टर्स हो सकता है, इस मुद्दे के ऊपर जो बात की गई है वो बात की गई है सेक्शन 165 में। सेक्शन 165 डील करता है मैक्सिमम नंबर ऑफ directorship. एक कंपनी में कम से कम कितने हो सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कितने हो सकते हैं, ये बात तो की गई है 149 सेक्शन में। आपको पता होगा कि जो मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स हैं प्राइवेट कंपनी में कितने होते हैं, कम से कम दो, पब्लिक में कम से कम तीन और वन परसेंट कंपनी में वन, यानी ओपीसी में वन कम से कम, प्राइवेट में टू, पब्लिक में थ्री, और ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं वो कितने होते हैं, फिफ्टीन। उसके बियॉन्ड क्या चाहिए होता है, स्पेशल रेजोल्यूशन। ठीक है, ये बात कहाँ की गई है, 149 में। ठीक है, बट इस समय हम क्या बात करेंगे सेक्शन 165 के बारे में। 165 किसके बारे में बात करता है, मैक्सिमम नंबर ऑफ directorships, यानी एक व्यक्ति कितनी कंपनी में ज्यादा से ज्यादा director हो सकता है। ठीक है जी, तो चलिए ध्यान ये रखना है, दो तीन बातें हैं इसमें जो इंपॉर्टेंट है ध्यान रखने वाली। ठीक है जी, पहला तो ये है कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ directorship हो सकती हैं, मैक्सिमम नंबर्स वो कितने हो सकती हैं, ट्वेंटी, यानी एक इंडिविजुअल ज्यादा से ज्यादा ट्वेंटी कंपनीज में director बन सकता है। ठीक है, बट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें, maximum directorships in public companies. ठीक है ना, जो मैक्सिमम directorships है पब्लिक कंपनीज में वो कितनी हो सकती है, टेन, यानी कि एक व्यक्ति टोटल ट्वेंटी कंपनीज में बन सकता है और पब्लिक कितनी हो सकती है ज्यादा से ज्यादा टेन। इसका मतलब क्या निकला, मतलब ये निकला, मान लीजिए एक मिस्टर ए है व्यक्ति, एक इंडिविजुअल नेम्ड मिस्टर ए, वो अगर पब्लिक कंपनीज जो है और जो प्राइवेट कंपनीज हैं, ठीक है, उसमें जो उसकी directorships है, आपने बताना है कि ये सही है कि नहीं है। ठीक है, जो कंपोजिशन उसका सही है कि गलत है। पब्लिक कंपनीज जो है उसमें आठ में director है और प्राइवेट बारह, तो कुल मिला के कितना है, ट्वेंटी, तो विद इन लिमिट है, मैक्सिमम directorship कितने हो सकते हैं, ट्वेंटी। ठीक है, उसकी जो directorship है वो तो ट्वेंटी है। ठीक है, हमें यह भी ध्यान रखना है कि मैक्सिमम जो directorship पब्लिक कंपनी में कितनी हो सकती है, टेन। तो यहां पे दोनों कंडीशन पूरी हो रही हैं, मैक्सिमम जो directorship है टोटल उसकी ट्वेंटी है और पब्लिक कंपनी में कितनी है, विद इन टेन है, तो चलेगा। तो ये क्या है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे। ठीक है, कोई वायलेशन नहीं है। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं नो वायलेशन, कोई वायलेशन उसने नहीं की। ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, फिर कहते हैं कि मान लीजिए अगर public company में जो directorship है वो 12 है, प्राइवेट में 8 है। तो कुल मिला के क्या है कि directorship तो विद इन लिमिट है 20 है, बट साथ में कंडीशन ये भी है कि जो public company में directorships है वो कितनी हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा 10। तो यहाँ पे वायलेशन हो गई, ठीक है, यहाँ पे वायलेशन है, ठीक है, यहाँ पे कानून की उल्लंघना हुई है, वायलेशन हुई है। नेक्स्ट मान लीजिए कि जो directorship है public company में 0 है और प्राइवेट में कितनी है, 20 है, तो इन टोटलिटी कितना है, 20 है, कोई दिक्कत नहीं है। पब्लिक में ठीक है 0 है, 10 से, 10 से नीचे ही है, ठीक है, चलेगा, तो नो वायलेशन, ठीक है ना। एक लास्ट एग्जांपल लेते हैं इसमें। मान लीजिए public companies में 20 है, प्राइवेट में 0, तो विद इन द लिमिट है 20 है, बट पब्लिक में आपको पता है कि लिमिट कितनी है, 10, तो यहाँ वायलेशन हो गई, ठीक है। एक बात तो बिल्कुल क्लियर है आपको कि maximum number of directorship एक इंडिविजुअल की हो सकती है कुल मिलाकर 20, और उसमें से जो public company में directorship है वो ज्यादा से ज्यादा कितनी हो सकती है, मैक्सिमम 10 हो सकती है। इतना तो आपको क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान ये रखना है, ध्यान ये रखना है कि जो private company है, जो private company, जैसे हमने बताया कि जो लिमिट है public company की वो तो 10 है, प्राइवेट की अगर बीसों की 20 है, पब्लिक में कोई नहीं तो 20 की 20 भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है। पर ध्यान ये रखना है कि एक private company की जो holding, एक, अ, private company है, ठीक है, जो एक private company है जो public company की subsidiary है, एक private company जो एक public company की क्या है, subsidiary है या holding है, subsidiary या holding company है। एक private company जो एक public company की holding या subsidiary company है, तो इसे हम क्या मान लेंगे, इसे हम public company ही मानेंगे, इसे हम public company ही डीम कर लेंगे, ठीक है ना। तो ध्यान ये रखना है कि देखिए मैक्सिमम जो directorship है public company की वो कितनी है, 10 है। public companies में directorship कितनी है, 10 है, ठीक है। और प्राइवेट में अगर हम देखें तो टोटल 20 तक जा सकती हैं पब्लिक को मिला के, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि एक private company अगर holding या subsidiary company है किसी public company की, तो उस private company की जो directorship है वो private company की directorship नहीं मानी जाएगी, वो एक तरह से public company की ही directorship मानी जाएगी। ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा, उसके अलावा जो सेक्शन 161 में जो ऑल्टरनेट directorship होती है, तो ऑल्टरनेट directorship यानी कि कंपनी का एक अगर director इंडिया के बाहर गया हुआ है 3 महीने से ज़्यादा, उसकी जगह पे मान लीजिए मुझे उस कंपनी में director बना दिया गया, तो मैं उसके बिहाफ पे एक director बनाऊं कंपनी में, तो मुझे क्या बोलेंगे, ऑल्टरनेट director, ठीक है। तो जो ऑल्टरनेट directorship है वो इस लिमिट में काउंट होगी, 20 के लिमिट में काउंट होगी। अगर मेरी ऑल्टरनेट directorship private company में है तो private company के तौर पे काउंट होगी, अगर मेरी ऑल्टरनेट directorship public company में तो उसमें काउंट हो जाएगी public company में। यानी कहने का भाव क्या है कि आपकी जो ऑल्टरनेट directorship है वो काउंट होगी, वो इंक्लूड होगी, टोटल लिमिट में काउंट होगी।
ठीक है ना। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो dormant company की, dormant company की जो directorship है वो लिमिट में काउंट नहीं होगी, लिमिट में काउंट नहीं होगी, ठीक है ना। और जो लास्ट पॉइंट है, अगर लिमिट क्रॉस हो जाती है तो मैक्सिमम ट्वेंटी, मैक्सिमम ट्वेंटी और जो पब्लिक में मैक्सिमम टेन, अगर ये लिमिट क्रॉस हो जाती है तो जिस दिन ये लिमिट क्रॉस होती है, ठीक है, उस दिन से क्या है, जो फाइन पड़ेगा, जो पेनल्टी वगैरह पड़ेगी, ठीक है, वो कितनी है, two thousand per day, two thousand per day. जब तक डिफॉल्ट चलता रहेगा दो हज़ार पर डे फाइन लगता रहेगा। और जो मैक्सिमम फाइन है वो कितना लगेगा, ठीक है, दो लाख रुपए, ठीक है, मैक्सिमम जो फाइन है वो कितना है, दो लाख है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको अच्छे से याद रखना है कि section 165, section 165 ये डील करता है maximum number of directorship से, ठीक है, यानी एक कंपनी में एक व्यक्ति, एक व्यक्ति ज्यादा से ज्यादा कितनी कंपनीज में director हो सकता है, ठीक है। तो पहली बात तो यह है कि टोटल ट्वेंटी कंपनीज, उनमें से मैक्सिमम टेन क्या हो सकती है, public companies हो सकती हैं, ठीक है। एक तो बात ये ध्यान रखनी है ट्वेंटी एंड टेन, और ध्यान ये रखना है कि एक private company जो public company की holding या subsidiary company है तो उस कंपनी को public company माना जाएगा, उसकी जो directorship है वो एक तरह की public company की directorship मानी जाएगी, पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट, एक व्यक्ति की जो एज ए ऑल्टरनेट director जो उसकी directorship है, यानी एक इंडिविजुअल जो ऑल्टरनेट directorship को होल्ड कर रहा है, तो वो इस लिमिट में काउंट होगी। दूसरी बात हो चुकी, ठीक है। और थर्ड बात क्या आएगी इसमें, थर्ड बात हमें यह ध्यान रखना है कि जो dormant company की जो directorship है, dormant company की जो directorship है वो लिमिट में काउंट नहीं होनी, ठीक है। एक private company जो holding या subsidiary company है public company की, वो directorship क्या है, काउंट होगी, ठीक है, एज ए public company की directorship. और दूसरा जो ऑल्टरनेट directorship है वो लिमिट में काउंट होगी। और तीसरा जो है dormant director, जो dormant company में जो directorship है, dormant company में जो directorship है, ठीक है, वो लिमिट में काउंट नहीं होगी, ठीक है। और अगर लिमिट क्रॉस हो जाती है तो जो पेनल्टी है वो क्या है, दो हज़ार पर डे पेनल्टी है, और ज्यादा से ज्यादा जो पेनल्टी है वो क्या है, टू लाख। ज्यादा से ज्यादा पेनल्टी कितनी है, दो लाख रुपए, ठीक है। तो चलिए इतना आपको समझ आया होगा। और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रूटीन बेसिस पे आपके मतलब की वीडियोस हम अपलोड करते रहते हैं। और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है जी। Thank you.